आप सभी को मेरा नमस्कार आज मैं आपके लिए ये बेबी इनर लेकर आई हूँ ये न्यूबॉन बेबी के लिए है और इसे बनाना बहुत ही आसान है ये देखिए मैंने एकी कलर में बनाया है ये तीन कलर में मैंने बनाया है और ये मैंने तो कलर में बनाया है तो पहले इस दोनों पार्ट को हूँने जोड़ा, ये दोनों पार्ट एक ही जैसे बनते हैं। взvordan we can drag along something on byца. जूरा प्रेजचे लिए मैंने 54 स्टीचेज लिये हैं । को हमें सीधा है पनाती पहला फंद हम खाली उतार लेंगे। दोनों साइड से सीधा बनाते हुए हमें बॉर्डर कम्प्लीट करना मैंने इसका एक पार्ट ये बनाया हुआ है दोनों पार्ट एक जैसे ही बनेंगे पहले हम ये बॉर्डर बना लेंगे ये सीधी सीधी हमें दस सिलाईया बनानी है तो ये पांच रो हमारी आ जाएंगी उसके बाद हमें सीधा उल्टा बनाते हुए यहां तक लेंद पूरी करनी है हमारी 42 सिलाईया है सीधी साइड से सीधा और उल्टी साइड से उल्टा सीधा उल्टा बनाते हुए हमें यहां पार तक 42 सिलाईया बनानी है उसके बाद यहां से हम आगे बनाएंगे तो मैं इतना बना लेती हूं फिर आपको दिखाती हूं मैंने यहां तक यह 42 से लाईया इसकी बना ली हैं इसके बाद हम यहां से यह इसकी घटाई करना शुरूर करेंगे तो पहले सबसे पहले हम दस फंदे ये सीधे ले लेते हैं दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आर, नो, दस ये दस फंदे हमने सीधे भूल लिये हैं अब जो ये ग्यारवा फंदा है हमारा इसको हम पलट कर उल्टा कर देंगे इस तरह देंगे उसके बाद दो फंदों का एक फंदा बना रहे हैं ये दो फंदों का एक फंदा बना दिया है और बाकी के सारे फंदे सीधे भून के लास्ट के दस फंदे फिर हम सीधे भूल लिये पूरी सिलाई सीधी भूनते हुए यहां से दस फंदे छोड़के फिर यहां से एक फंदा हम गटाएंगे यहां से हम बारा फंदे छोड़ेंगे दो चार चे आट दस दस फंदे तो यह हमने जो सीधे भूने और यह दो फंदों का एक यहां पर हम इस फंदे को पल्टेंगे नहीं सीधा सीधा ऐसे दो फंदों का एक फंदा कर दिया है अब बाकी के फंदे हम यह दस फंदे हैं इनको सीधा बोनेंगे यहां पर यह दस फंदे हैं और यह हमने गटाया है और यहां से हमने एक फंदा केटाया है उल्टी सिलाइब में जो पहले के दस फंदे हैँ वह हम सीधे-सीधे बनाएंगे तिन चार पांच छे शार पांच नो ये दस ये दस फंदे हमने सीधे बना लिए जिस फंदे पे हमने दो फंदों का एक फंदा किया था उसको धागा आगे करेंगे और ऐसे उल्टा बिना बुने उतार लेंगे बाकी के फंदे हम उल्टे बुनेंगे वो लास्ट के जो दस फंदे हैं वो हम सीधे बुनेंगे तो ये फंदे हम उल्टे बुन लेते हैं दो चार चे आठ दस ये दस फंदे हम सीधे बिनेंगे और हमने दो फंदों का एक फंदा किया था इसको हम ऐसे उल्टा खाली उतार लेंगे फिर हम दागा पीछे करेंगे और ये दस फंदे जो हैं इनको हम सीधा सीधा बुन लेंगे पहले ये 10 फंदे हम सीधे बना लेंगे और जो ये 11 फंदा है इसको पलटकर हम ऐसे और फिर पीछे से दो फंदों का एक फंदा करते हैं उद्धर हमने पीछे से दो फंदों का एक फंदा किया था यहां से हम इदर आगे से दो फंदों का एक फंदा कर देंगे और बाकी के फंदे हम दस फंदे सीधे बनाएंगे उल्टी सिलाई में भी पहले 10 फंदे हम सीधे बनाएंगे और जो ग्यार मफंदा है हम धागा आगे करेंगे और उसको ऐसे बीना बुने उताव लेंगे अब बाकी के फंदे फिर उल्टे और जो ग्टाई वाला मेरा फंदा है उसको बीना बुने हम ऐसे उल्टा उतार लेंगे धागा पीछे करेंगे बाकी के जो दस फंदे हम उनको हम सीधा सीधा बना लेंगे इस तरह से दोनों तरफ से हमने 8-8 फंदे कम किये हैं एक, दो, तीन, चार, पांच, चे, साथ, आठ ये 8-8 फंदे कम कर दियें दोनों साइड से अब हम ये दोनों साइड से सीधी सीधी सिलाईया बनाएंगे छे सिलाईया हम सीधी सीधी बनाएंगे ये छे सिलाईया हमारी बन चुकी हैं अब ये हम ये जो बीच वाले फंदे हैं इनको बंद कर देंगे और ये जो दस फंदे हैं और ये दस फंदे इनको हम उपर तक बुनेंगे इनको बंद कर देते हैं इनको बंद कर देते हैं और ये जो दस फंदे हैं और ये दस फंदे इ ये दस फंदे पहले हम बुल लेंगे तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस आगे वले फंदे हम बन कर देंगे दो, चार, छे, आठ, तस अब ये दस फंदे हम हर पस इनको हमें सीधा सीधा बुला है ये हमने इसकी ये मोड़ा हमने बना लिया है यहां से हमने ट्वंटी टू ये रो बनाई है ये ट्वंटी टू रो है मतलब 44 सिलाइया हमने इसकी बनाई है यहां से यहां तक तो इधर से भी इसी तरह 44 सिलाइया बना लेते हैं ये वाली फिल मैं आपको दिखाते हैं हमने ये दोनों पार्ट बना लिये हैं अब हम इनको आपस में जोड़ देंगे ये एक ही सिलाई में हम फंदे डाल लेंगे दोनों मोड़ों के इसके भी हमने डाल लिये उल्टी साइड से हम दोनों फंदों को जोड़ेंगे एक फंदा इधर से लेंगे एक फंदा उदर को एक फंदा इधर से और एक फंदा इधर से ये दो फंदे हो गए, अब दो फंदों का ये, इसके उपपर से इस फंदे को निकाल देंगे, इस तरीके से, पिर ये एक फंदा इधर से, और एक फंदा इधर से, ये दोनों को हम बुन लेंगे, और ये पहले फंदे को इस फंदे के उपर से उतार देंगे इस तरीके से हम सारे फंदे बंद करेंगे के अनिन के लोगा है干 सлекकता प show क्रीज़ इस पमने को शंदे को बंद काई आर 29 घंद करें 등 कॉर्वाँ छिय पहलेक और सकती है कैंαι पंद के लिए समय है सकतर अाया झाल बंद करें लो मानकी पोगनी ये नाया कर दो एकान है। कि यह दर से हमने जोड लिया हैं कि ऑगे दोनों साइट से हम इधर तक जहां तक हम ने सिधि-सिधि इडि vídeo सिम्य लिए दिजहां तक इदर से दोनों साइट से हम इन दोनों साइट की सिलाय कर देंगे कर दो है कि इस तरह से हम इसकी सिलाई करेंगे इस तरह से सिलते हुए हमें यहां तक सिलाई इसकी कर लेंगे तो हमने दौनों साइड से इसकी सिलाई कर लिया है और सिलाई करने के बाद यह इस तरह से दिखाई दे रहा है इसको उल्टा सीधा हम किसी भी तरीके से पहना सकते हैं अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें शेर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में थेंक यू